तो बच्चों, जो इक्वेशन अभी हमने प्राप्त किया उसके आधार पर यदि गुरुत्वीय त्वरण के मान में परिवर्तन को पृथ्वी की सतह से ऊंचाई के साथ-साथ हम लोग प्लॉट करें तो इस प्रकार का ग्राफ हमको देखने को मिलेगा। ये ग्राफ इस प्रकार का वक्राकार है जो x अक्ष के साथ आगे चल के समांतर हो जाएगा, क्योंकि हम ये जानते हैं कि पृथ्वी की सतह से अनंत दूरी पर गुरुत्वीय त्वरण का मान शून्य हो जाता है। इसलिए यहाँ पर हम यदि h दूरी ले रहे हैं तो कहीं अनंत पर इस गुरुत्वीय त्वरण का मान शून्य हो जाएगा। तो इस प्रकार हम h और g के बीच में इस ग्राफ को प्लॉट कर सकते हैं। अब हम अगली स्थिति देखते हैं, g के मान में परिवर्तन पृथ्वी की सतह से गहराई के साथ, यानी डेप्थ के साथ। अब इस डेप्थ को हम इमेजिन करते हैं। पृथ्वी की सतह है, इससे यदि हम h गहराई से अंदर जाते हैं, यदि हम पृथ्वी की सतह में h गहराई से अंदर जाते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे जो, अ, पृथ्वी मिल रही है हमको अंदर, जिसके कारण गुरुत्वीय त्वरण उत्पन्न होगा, उसके द्रव्यमान में कमी आ जाएगी। जब आप पृथ्वी की सतह पर थे तो आप पृथ्वी के पूरे द्रव्यमान को कंसिडर कर रहे थे, लेकिन जैसे ही आप पृथ्वी की सतह से h गहराई के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर ये पृथ्वी का बाकी द्रव्यमान हट जाता है। केवल जिसकी त्रिज्या r माइनस एच होगी उतने ही द्रव्यमान की पृथ्वी ही उस वस्तु पर गुरुत्वीय त्वरण उत्पन्न करेगी। और यही फर्क हो जाता है ऊंचाई के साथ जब हम डेरिवेशन निकाल रहे थे और गहराई के साथ हम डेरिवेशन करेंगे। हमने वहाँ पर कहीं भी द्रव्यमान में कोई परिवर्तन नहीं लिया। यदि हम पृथ्वी की सतह पर थे तभी भी हमने पृथ्वी का द्रव्यमान उतना ही लिया था। जब हम पृथ्वी की सतह से ऊंचाई पर चले गए तब भी, भी हमने पृथ्वी का द्रव्यमान उतना ही लिया, क्योंकि जो h ऊंचाई पर हम पहुंचे थे उसके अंदर उतने ही द्रव्यमान की पृथ्वी थी। लेकिन जब हम गहराई में प्रवेश करते हैं तो यहाँ पृथ्वी का द्रव्यमान कम हो जाता है। जैसे जैसे आप पृथ्वी के अंदर गहराई में प्रवेश करते जाएंगे पृथ्वी का द्रव्यमान और कम होते जाएगा और इसी कारण जी के मान में भी परिवर्तन होगा।
अब मान लीजिए पृथ्वी का द्रव्यमान m है तथा त्रिज्या r है, उसकी सतह पर m द्रव्यमान की कोई वस्तु रखी है, तब उस वस्तु का पृथ्वी की सतह पर गुरुत्वीय त्वरण का मान होगा g equal to G M upon R square. लेकिन यदि वस्तु को h गहराई पर ले जाया जाए तो इस कंडीशन में गुरुत्वीय त्वरण का मान होगा g डैश बराबर G M dash upon R minus H का स्क्वायर। बच्चों यहाँ पर हमने m डैश इसलिए लिखा क्योंकि अब हम उतने ही पृथ्वी का द्रव्यमान लेंगे जो इस r minus H त्रिज्या की होगी। इसीलिए r minus H त्रिज्या की पृथ्वी का द्रव्यमान हम m dash से दर्शाते हैं और यही परिवर्तन गुरुत्वीय त्वरण के मान में भी परिवर्तन कर देगा। तो पहले हमको पृथ्वी का द्रव्यमान ज्ञात करना पड़ेगा और उसके बाद r minus H त्रिज्या की पृथ्वी का द्रव्यमान ज्ञात करना पड़ेगा, तभी हम दोनों गुरुत्वीय त्वरण के मान को कंपेयर कर सकेंगे। बच्चों, हम जानते हैं कि घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान बटे आयतन और यहाँ से हम लिख सकते हैं द्रव्यमान बराबर घनत्व इंटू आयतन। तो बच्चों, पृथ्वी को यदि हम गोल मानते हैं तो एक गोल के आयतन का सूत्र होता है four by three pi r cube. मान लीजिए पृथ्वी की त्रिज्या आर है तो पृथ्वी का आयतन होगा four by three pi r cube. अब हम मानते हैं कि पृथ्वी का घनत्व d है, तो इस स्थिति में पृथ्वी का द्रव्यमान m बराबर होगा four by three pi r cube into d. अब यह मान हम g के मान में रखते हैं और इसे सरल करते हैं, तो इसे सरल करने पर हमें मिलेगा g बराबर four by three pi G R D. पृथ्वी की सतह से h गहराई पर पृथ्वी का द्रव्यमान ज्ञात करेंगे, यानी कि अब हम r minus H त्रिज्या की पृथ्वी का द्रव्यमान ज्ञात करेंगे, जिसे हमने m dash से दर्शाया था। तो इसका आयतन होगा four by three pi r minus h cube और पृथ्वी का घनत्व तो सभी जगह पर एक ही है, तो हम इसे d लेंगे। और वैसे भी जो हमने d लिया है ये पृथ्वी का औसत घनत्व है, तो हम यहाँ पे पृथ्वी का द्रव्यमान लिख सकते हैं m dash is equal to four by three pi r minus h cube into d. अब m dash का यह मान g dash के सूत्र में रखने पर हमें मिलेगा g dash बराबर four by three pi g r minus h into d. अब हम दोनों स्थितियों में गुरुत्वीय त्वरण के मान को कंपेयर करने के लिए g dash के समीकरण को g के समीकरण से भाग देते हैं और भाग देके हल करने पर हमें मिलेगा g dash upon g equal to r minus h upon r। अब इस समीकरण से स्पष्ट है कि r minus H का मान r के मान से कम होगा, क्योंकि हम r में कुछ घटा रहे हैं तो यह r के मान से सदैव ही कम होगा। और राइट हैंड साइड में यदि न्यूमरेटर का मान डिनोमिनेटर के मान से कम है तो लेफ्ट हैंड साइड में भी न्यूमरेटर का मान डिनोमिनेटर के मान से कम होगा। इसलिए हम लिख सकते हैं g dash is less than g। और इस प्रकार पृथ्वी की सतह से नीचे जाने पर भी गुरुत्वीय त्वरण का मान कम होने लगता है।
इस समीकरण को हम पुनः देखें तो g डैश अपॉन जी बराबर होगा one minus h upon r और इस प्रकार g माइनस जी डैश बराबर हो जाएगा जी एच अपॉन आर और यह g के मान में कमी को दर्शाता है। तो g के मान में कमी होगी जी एच अपॉन आर. और यदि हम पृथ्वी की सतह से गहराई में जाते हुए पृथ्वी के केंद्र पर पहुँच जाए, उस कंडीशन में h बराबर r हो जाएगा और h बराबर r का मान समीकरण में रखने पर हमें मिलेगा g डैश बराबर जीरो, अतः पृथ्वी के केंद्र पर गुरुत्वीय त्वरण का मान शून्य होता है। स्पष्ट है कि पृथ्वी के केंद्र पर किसी भी वस्तु का भार mg भी शून्य होगा।
तो बच्चों, अभी हमने जो पृथ्वी की सतह से ऊंचाई के साथ g के मान में परिवर्तन देखा और पृथ्वी की सतह से गहराई के साथ जो g के मान में परिवर्तन देखा, इन दोनों को एक साथ यदि हम एक ग्राफ में प्लॉट करना चाहें तो ये ग्राफ कुछ इस प्रकार दिखेगा। हम x अक्ष में r ले लेते हैं और g अक्ष में परिवर्ती g के मान को लेते हैं, क्योंकि ये मान तो ऊंचाई और गहराई के साथ परिवर्तित हो रहा है। और ये हमने कैपिटल आर लिया है, यानी कि पृथ्वी की त्रिज्या ली है। अब इस आर दूरी पर यानी कि पृथ्वी की सतह पर g का मान नियत रहता है और वो है 9.8 मीटर प्रति वर्ग सेकंड। जैसे हम ऊंचाई के साथ आगे बढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि g के मान में कमी आ रही है और ये कमी इस प्रकार दर्शाई जा रही है। जब हम पृथ्वी की सतह से गहराई में जाते हैं तभी भी हमने देखा g के मान में परिवर्तन होता है। यह परिवर्तन भी व्युत्क्रमानुपाती था। जैसे जैसे गहराई बढ़ रही थी g का मान भी कम होते जा रहा था और पृथ्वी के केंद्र पर आकर g का मान शून्य हो गया। इसलिए यहाँ पर हमने एक सीधी सरल रेखा बनाई है जो कि केंद्र पर यानी कि पृथ्वी के केंद्र पर शून्य हो गई है और पृथ्वी के केंद्र को हम इस मूल बिंदु O से दर्शा रहे हैं। तो यहाँ पर g का मान शून्य हो गया। तो इस प्रकार के ग्राफ के द्वारा हम g के मान में ऊंचाई और गहराई के साथ परिवर्तन को प्रदर्शित कर सकते हैं। अब हम अक्षांश के साथ पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण के मान में परिवर्तन को समझते हैं। अक्षांश के साथ साथ गुरुत्वीय त्वरण के मान में परिवर्तन को समझने के लिए सबसे पहले हम पृथ्वी के स्ट्रक्चर को समझते हैं। बच्चों, हम मान लेते हैं कि पृथ्वी गोल है। अब पृथ्वी को हम चारों दिशाओं के रूप में बांट देते हैं, ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, साउथ। ये उत्तर और दक्षिण को हम दो ध्रुवों के नाम से जानते हैं, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव कहते हैं।
अब पृथ्वी की सतह पर किसी भी वस्तु की स्थिति को समझने के लिए हम पृथ्वी को अक्षांश और देशांतर रेखाओं के रूप में बांटते हैं। तो सबसे पहले अक्षांश और देशांतर रेखाएँ क्या होती हैं, इसको हम समझते हैं। यदि हम ईस्ट से लेकर वेस्ट तक पृथ्वी के बीचों बीच एक रेखा खींचें तो ये पृथ्वी को बराबर दो भागों में बांट देती है। इस रेखा को हम भूमध्य रेखा कहते हैं और इसे हम इंग्लिश में इक्वेटर के नाम से जानते हैं। बच्चों, ये ज़रूर हमको एक रेखा के रूप में नज़र आ रही है, पर यदि हम ईस्ट से लेकर वेस्ट होते हुए वापस ईस्ट तक आए, यानी कि पृथ्वी को बीच से दो बराबर आधे गोलों के रूप में बांटें, तो यह रेखा नहीं होगी, बल्कि ये एक वृत्त के रूप में होगी और इसीलिए ही हम इसे विषुवत वृत्त के नाम से भी जानते हैं। यह विषुवत वृत्त पृथ्वी को दो बराबर आधे गोलों में बांटता है और इसीलिए हम ऊपर के भाग को उत्तरी गोलार्ध कहते हैं, जहां पर उत्तरी ध्रुव स्थित है, और नीचे का भाग जहां पर दक्षिणी ध्रुव स्थित है, इसे हम दक्षिणी गोलार्ध कहते हैं। ऐसे ही हम उत्तर से लेकर दक्षिण तक भी एक रेखा खींच सकते हैं और यूं कहें कि ये रेखा भी एक वृत्त का निर्माण करेगी और इसे हम प्राइम मेरिडियन यानी कि मध्यांतर रेखा के नाम से जानते हैं। और यह रेखा भी पृथ्वी को दो बराबर आधे गोलों के रूप में बांटती है, एक में पूर्वी भाग आएगा और दूसरे में पश्चिमी भाग। और इसी प्राइम मेरिडियन के समांतर यदि हम पृथ्वी पर रेखा खींचें उत्तर से दक्षिणी ध्रुव की ओर, तो ये रेखाएँ देशांतर रेखाएँ कहलाती हैं। यदि हम पृथ्वी का टॉप व्यू देखें, ये गोल है और एक गोल में 360 डिग्री होते हैं, तो हम एक-एक डिग्री के अंतराल में इस प्रकार रेखा खींचें तो हम पूरी पृथ्वी के लिए ऐसे ही 360 रेखाएँ खींच सकते हैं, यानी कि पूरे पृथ्वी पर 360 देशांतर रेखाएँ होती हैं। लेकिन प्राइम मेरिडियन पृथ्वी को बराबर दो अर्धगोलों में बांट रहा है, तो जब हम इसे कोण देंगे तो ये जो मेरिडियन है इसे हम 0 डिग्री का कोण देते हैं और इसके सापेक्ष दोनों ही अर्धगोलों में सारी देशांतर रेखाओं के कोण दिए जाते हैं। जैसे इसके सापेक्ष सबसे पहला वाला देशांतर रेखा वो 1 डिग्री का कोण बनाएगा, उसके बाद वाला 2 डिग्री का, 3 डिग्री का, 4 डिग्री का। इस प्रकार यहाँ पर हम देखें 0 से लेकर 180 डिग्री तक के कोण बनाए जाएँगे।
और सेम वैसे ही मेरिडियन के पूर्वी भाग में भी हम ज़ीरो के बाद एक से लेकर 180 डिग्री तक के कोण का मापन करेंगे। तो इस प्रकार जब देशांतर रेखाओं की बात की जाएगी तो वो हमेशा पूर्वी या पश्चिमी भाग के लिए होगा। यानी जब हम लॉन्जिट्यूड कहते हैं तो ईस्ट से दर्शाते हैं या फिर लॉन्जिट्यूड को हम वेस्ट से दर्शाते हैं, क्योंकि मेरिडियन इस पृथ्वी को दो बराबर अर्धगोलों में पूर्वी भाग और पश्चिमी भाग में बांटता है। पर जनरली हम स्पष्ट रूप से अध्ययन करने के लिए, यानी कि कॉम्प्लिकेशंस को हटाने के लिए 10-10 डिग्री के अंतराल में इन देशांतर रेखाओं को खींच देते हैं। पर यह अंडरस्टूड होता है कि पूरे पृथ्वी पर टोटल 360 देशांतर रेखाएँ हैं। अब हम बात करते हैं अक्षांश की। मान लीजिए कोई वस्तु पृथ्वी पर इस पोजीशन पर है, तो यह इसके केंद्र के साथ कुछ कोण बनाती होगी और इसी कोण को ही हम इस वस्तु का अक्षांश कहेंगे। एक्चुअली अक्षांश रेखाएँ हम इस इक्वेटर के समांतर बनाते हैं और ये अक्षांश रेखाएँ नहीं होती, बल्कि ये वृत्त का निर्माण करती हैं। और इस प्रकार हम देखें तो इस लैम्डा कोण पर हम इस तरह से एक वृत्त का निर्माण कर सकते हैं। तो इस अक्षांश की डिग्री लैम्डा होगी और इस प्रकार हम इस इक्वेटर के दोनों ओर इसके समांतर इस प्रकार के वृत्त खींच सकते हैं और ये सारे अक्षांश को दर्शाती है। इस एक अक्षांश की बात करें तो चाहे पृथ्वी की सतह पर इस अक्षांश पर किसी भी स्थिति पर हम कोई भी पिंड ले लें तो उसका कोण पृथ्वी के साथ सदैव ही लैम्डा ही रहेगा। और जैसे जैसे हम ध्रुवों की ओर बढ़ते जाते हैं, हम देखते हैं इस अक्षांश के मान में परिवर्तन हो रहा है। यदि कोई वस्तु इक्वेटर पर है, उस समय हम देखें कि यह कोण शून्य होगा और इस कंडीशन में हम लिखेंगे लैम्डा बराबर ज़ीरो। लेकिन जैसे जैसे हम ऊपर की ओर जाते जाएँगे, हम अक्षांश में दोनों ओर बढ़ सकते हैं। उत्तरी गोलार्ध में उत्तरी ध्रुव की ओर भी बढ़ते हैं और दक्षिणी गोलार्ध में हम दक्षिणी ध्रुव की ओर भी बढ़ते हैं। हम यहाँ पर इसीलिए अक्षांश को यानी कि लैटिट्यूड को या तो डिग्री एन करके दर्शाते हैं या डिग्री एस, यानी कि कोण उत्तरी गोलार्ध में या दक्षिणी गोलार्ध में, इस प्रकार दर्शाया जाता है। मान लीजिए मैं लिखती हूँ 30 डिग्री एन, तो ये एक ऐसा कोण होगा जो केंद्र के साथ 30 डिग्री पर होगा, पर ये उत्तरी गोलार्ध पर होगा।
अब मान लीजिए कोई पिंड इस उत्तरी ध्रुव पर है तो यहाँ पर अक्षांश 90 डिग्री एन होगा, क्योंकि अब इक्वेटर के साथ कोण 90 डिग्री का बन रहा है और इसी अक्षांश में वेरिएशन के साथ साथ या अक्षांश में परिवर्तन के साथ साथ इस गुरुत्वीय त्वरण के मान में भी परिवर्तन हो जाता है। अब ये परिवर्तन कैसे होता है? तो यहाँ पर हमने पृथ्वी को गोल माना है, पर बच्चों पृथ्वी वास्तव में गोल नहीं है, पृथ्वी संतरे के आकार की है। जैसे संतरा ऊपर और नीचे से चपटा होता है, सेम वैसे ही पृथ्वी भी उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध में चपटी है। और यदि पृथ्वी इन दोनों ध्रुवों पर चपटी है तो हम ये देखेंगे कि इक्वेटर का मान अधिक होगा इस मेरिडियन की तुलना में, और इसी कारण ही इसके गुरुत्वीय त्वरण के मान में परिवर्तन हो जाता है।
इस चित्र से स्पष्ट है कि भूमध्य रेखा की त्रिज्या ध्रुव पर की त्रिज्या से अधिक होती है। ध्रुवों पर गुरुत्वीय त्वरण जीपी बराबर होगा जीएम अपॉन आरपी का स्क्वायर, जबकि भूमध्य रेखा पर गुरुत्वीय त्वरण जीई बराबर होगा जीएम अपॉन आरई का स्क्वायर। समीकरण एक को दो से भाग देने पर हमें मिलेगा GP upon GE equal to R E का स्क्वायर अपॉन आरपी का स्क्वायर। और यहाँ से स्पष्ट है कि गुरुत्वीय त्वरण का मान त्रिज्या के यानी कि दूरी के व्युत्क्रमानुपाती है। अब पृथ्वी के चित्र से यह स्पष्ट है कि पृथ्वी की त्रिज्या भूमध्य रेखा पर अधिक है ध्रुवों की त्रिज्या की तुलना में। इस प्रकार हम देखें तो गुरुत्वीय त्वरण का मान ध्रुवों पर अधिक होगा भूमध्य रेखा की तुलना में, अर्थात ध्रुवों पर गुरुत्वीय त्वरण का मान भूमध्य रेखा पर गुरुत्वीय त्वरण के मान से अधिक होता है। और इसीलिए यदि हम भार की बात करें किसी वस्तु के, तो भार गुरुत्वीय त्वरण और द्रव्यमान का गुणनफल होता है। तो एक ही द्रव्यमान की वस्तु को यदि भूमध्य रेखा पर तौला जाए और ध्रुवों पर तौला जाए तो ध्रुवों पर उसका भार अधिक होगा भूमध्य रेखा की तुलना में।
अब अक्षांश के साथ पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण के मान में किस प्रकार परिवर्तन होता है, इसको समझने के लिए मान लीजिए हम यहाँ पर एक पिंड ले रहे हैं, ये लैम्डा अक्षांश पर है। अब जब पृथ्वी अपने अक्ष पे घूर्णी गति करेगी, हम जानते हैं बच्चों पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाते हुए अपने अक्ष पर भी घूर्णी गति करती है। तो जब पृथ्वी अपने अक्ष पर घूर्णी गति करेगी तो यह पिंड इस सतह पर एक वृत्तीय मार्ग पर गति करेगा। मान लीजिए इस वृत्तीय मार्ग की त्रिज्या r है।
अच्छा बच्चों, आपने छोटे बच्चों का खिलौना देखा है? यह खिलौना जब घूमता है तो इसके साइड में जो लटके हुए डिजाइन्स होते हैं वो फैल जाते हैं। वो इस वृत्तीय मार्ग पर घूमने के लिए फैल जाते हैं और एक वृत्तीय पथ बनाने का प्रयास करते हैं। वो इस प्रकार क्यों फैल जाते हैं? क्योंकि यदि कोई भी वस्तु यदि वृत्तीय मार्ग पर गति कर रहा हो तो उसे केंद्र से एक बल प्राप्त होता है जिसे हम अभिकेंद्र बल कहते हैं, सेंट्रीपिटल फोर्स। लेकिन अगर उनसे लटके हुए बहुत सारे डिजाइन्स हैं, ये इस वृत्तीय मार्ग पर गति करेंगे तो इनको वृत्तीय मार्ग पर गति करने के लिए अभिकेंद्र बल के विपरीत अपकेंद्र बल प्राप्त होता है और अपकेंद्र बल इन डिजाइन्स को अपनी ओर खींचने का प्रयास करेगा, क्योंकि अपकेंद्र बल की दिशा अभिकेंद्र बल की दिशा से विपरीत होती है और इसी कारण ये सारे डिजाइन्स वृत्तीय मार्ग पर फैल जाते हैं। सेम ऐसे ही यदि पृथ्वी अपने अक्ष पर घूम रही है तो इस पर मौजूद सारे पिंड को भी एक अपकेंद्र बल प्राप्त होगा, जिसके कारण ये सारे पिंड इस पृथ्वी से दूर जाने का प्रयास करेंगे, लेकिन पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ये पृथ्वी की ओर आकर्षित रहते हैं। तो मान लीजिए इस पिंड पर लगने वाला अपकेंद्र बल इस दिशा में है। अब ये अपकेंद्र बल का मान कितना होगा? हम जानते हैं कि पृथ्वी किसी भी पिंड को अपनी केंद्र की ओर आकर्षित करती है, तो यहाँ पर ये पिंड एक बल का अनुभव करेगा जिसे हम भार कहते हैं, और ये पृथ्वी के केंद्र की ओर होगा इस प्रकार। लेकिन पृथ्वी की घूर्णी गति के कारण इसी पिंड पर अपकेंद्र बल भी लगेगा जो इससे बाहर की ओर होगा और इस वृत्तीय मार्ग पर अभिकेंद्र बल की विपरीत दिशा पर होगा। अभिकेंद्र बल का फॉर्मूला होता है M V square upon R. तो अपकेंद्र बल का फॉर्मूला भी होगा M V square upon R, जहां आर इस पिंड के वृत्तीय मार्ग की त्रिज्या है।
बच्चों, हम मान लेते हैं कि पृथ्वी ओमेगा कोणीय वेग से घूर्णी गति कर रही है, तब उसकी सतह पर m द्रव्यमान की वस्तु भी उस कोणीय वेग ओमेगा से एपी त्रिज्या के वृत्तीय मार्ग पर गति करेगी। इस स्थिति में m द्रव्यमान की वस्तु पर लगने वाला अभिकेंद्र बल होगा m v square upon R, और हम जानते हैं v बराबर ओमेगा आर होता है। यहाँ पर r इस वृत्तीय मार्ग की त्रिज्या है, तो अपकेंद्र बल बराबर होगा m omega square r square upon r।
सरल करने पर हमें मिलेगा m omega square are. तो इस चित्र अनुसार इस अपकेंद्र बल को दो घटकों में वियोजित किया जा सकता है, एक m omega square r sine lambda, दूसरा m omega square r cos lambda. इस चित्र अनुसार देखें तो m omega square r cos lambda की दिशा इस पिंड के भार mg के विपरीत है और इसी कारण ये इस पिंड के भार में कमी करेगा। और इस चित्र अनुसार देखें तो घटक m omega square r cos lambda की दिशा इस पिंड के भार mg के विपरीत है, अतः वस्तु का आभासी भार mg minus m omega square r cos lambda हो जाएगा। यदि P बिंदु पर आभासी गुरुत्वीय त्वरण g dash हो, यानी कि घूर्णी गति के कारण गुरुत्वीय त्वरण के मान में जो परिवर्तन है उसे हम g dash से दर्शा रहे हैं, तो वस्तु का आभासी भार होगा mg dash बराबर mg minus m omega square r cos lambda. दोनों पक्षों से m common लेने पर काटने पर हमें मिलेगा g dash बराबर g minus omega square r cos lambda, और यही गुरुत्वीय त्वरण के मान में कमी को प्रदर्शित करता है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि g पृथ्वी की सतह पर गुरुत्वीय त्वरण का मान था, लेकिन ओमेगा कोणीय वेग से घूर्णी गति करने के कारण इसके मान में कमी आ गई है और इस कमी को इस समीकरण द्वारा दर्शाया जा रहा है। यहाँ पर r इस द्रव्यमान m के वृत्तीय पथ की त्रिज्या है, पर यह द्रव्यमान m पृथ्वी की सतह पर किसी अन्य अक्षांश पर भी हो सकता है और अक्षांश के मान में परिवर्तन होगा तो इस वृत्तीय मार्ग की त्रिज्या में भी परिवर्तन हो जाएगा। इसलिए हम इस सूत्र को अन्य रूप में मॉडिफाई करते हैं, जिसमें कि यह पिंड किसी भी अक्षांश पर हो और उसके गुरुत्वीय त्वरण के मान को हम कैलकुलेट कर सकें। तो इस चित्र में देखें तो समकोण त्रिभुज APO में cos lambda बराबर होगा AP upon OP, और हम लिख सकते हैं cos lambda बराबर R upon R। तो यहाँ से स्मॉल r बराबर मिलेगा capital R into cos lambda, और यह मान हम इस सूत्र पे रख देते हैं तो हमें मिलेगा g dash बराबर g minus omega square r cos square lambda.
और इस सूत्र के द्वारा हम किसी भी स्थिति पर अक्षांश में परिवर्तन के साथ-साथ गुरुत्वीय त्वरण के मान में परिवर्तन को कैलकुलेट कर सकते हैं। हम अब विशेष स्थितियाँ देखते हैं। ये पिंड ध्रुव पर रखा गया है, उस कंडीशन में g डैश बराबर होगा g minus omega square r cos square 90 और cos 90 का मान होता है 0, तो g डैश बराबर होगा g और यह गुरुत्वीय त्वरण का अधिकतम मान होगा। इस प्रकार ध्रुवों पर पृथ्वी की घूर्णी गति का g के मान में कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता। ध्रुवों पर g का मान अधिकतम होता है। अब हम अगली स्थिति देखते हैं जहां हमने लैम्डा बराबर 0 डिग्री लिया है, यानी कि भूमध्य रेखा पर। लैम्डा बराबर 0 डिग्री यह मान इस समीकरण में रखने पर हमें मिलेगा g डैश बराबर g minus omega square r cos square zero और cos 0 बराबर होता है 1। तो इस प्रकार g डैश बराबर होगा g minus omega square r। Cos 0 cos का सबसे अधिकतम मान होता है, मतलब हम सबसे अधिकतम राशि को g के मान से घटा रहे हैं, तो इस कंडीशन में g डैश का मान न्यूनतम होगा और इस प्रकार भूमध्य रेखा पर पृथ्वी की घूर्णन गति का प्रभाव सर्वाधिक पड़ता है और भूमध्य रेखा पर g का मान न्यूनतम होता है। स्पष्ट है कि भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर गुरुत्वीय त्वरण का मान बढ़ने लगता है। अब बच्चों हम अगली स्थिति देखते हैं जिसमें कि हम ये मानते हैं कि पृथ्वी घूर्णी गति करना बंद कर दे, यानी कि ओमेगा बराबर 0 हो। उस कंडीशन में भी सूत्र में ओमेगा बराबर 0 रखने पर हमें मिलेगा जी डैश बराबर 0। इस प्रकार यदि पृथ्वी अपने अक्ष पर घूर्णी गति करना बंद कर दे तो प्रत्येक स्थान पर गुरुत्वीय त्वरण का मान बढ़ जाएगा तथा यह मान एक समान होगा और यह मान ध्रुवों के मान के बराबर हो जाएगा। तो बच्चों इस प्रकार हमने देखा कि पृथ्वी की घूर्णी गति के कारण पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण के मान में परिवर्तन होता है, लेकिन सूर्य के चारों ओर पृथ्वी परिक्रमा भी तो कर रही है, पर सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की परिक्रमा का गुरुत्वीय त्वरण के मान में कोई प्रभाव नहीं पड़ता।